हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। मैं Akash Kumar Bhadana ICT virtual classroom में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे प्यारे बच्चों। और जैसा आपको पता है मेरे प्यारे बच्चों, बेसिकली हमारी जो है आपका सिक्स क्लास है और अरेंजमेंट लेक्चर है मेरा, आप लोग जानते हैं। और इसी में हम लोग जो है अपनी इसी बुक को आपका सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन की जो भाग प्रथम है उसी का चैप्टर नंबर सिक्स हम लोग करेंगे, गांव का प्रशासन पढ़ेंगे। पिछले चैप्टर हमने आपका पंचायती राज व्यवस्था, ग्राम पंचायत, ग्राम सभा को पढ़ा, तो इसमें हम लोग आपका जो है आपका थोड़ा आगे बढ़ेंगे और इसको देखते हैं। चलिए, तो हम लोग आपका जो है चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। तो गांव का प्रशासन आपका चैप्टर है, मैं बता चुका हूं, इसी पर हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए ध्यान दीजिए। सबसे पहले आप मुझे बताइए, आपने पिछले चैप्टर में ग्राम पंचायत को पढ़ा था। ग्राम पंचायत किस तरह से काम करती है ये आपको देखना है। भारत में छह लाख से अधिक गांव हैं। पानी, बिजली, सड़क की जरूरतों को पूरा करने का कोई आसान काम नहीं है। इसके अलावा जमीन के दस्तावेज का रखरखाव करना पड़ता है, आपसी विवादों को भी निपटाने की जरूरत पड़ती है। इन सब व्यवस्था में के लिए गांव का प्रशासन ढांचा होता है। इस पाठ को हम दो ग्रामीण प्रशासनिक क्षेत्र के बारे में काम करके आगे पढ़ेंगे। मोहन एक किसान है, उसके परिवार के पास थोड़ी सी खेती की जमीन है। उसके पास कई सालों तक खेती कर रहा था। उसके खेत में लगा हुआ ही रघु का खेत है। दोनों के खेत एक मोटी सी मोड़, मोटी सी मेड़ से अलग होते हैं, यानी कि उसके बीच में एक मोड़ बनी, ये, ये इस तरह का जो लाइन होती है उसको मोड़ कहते हैं। आपका मोड़ है। एक सुबह मोहन ने रघु में मोड़ लिया और अब ऐसा कुछ जमीन अपने खेत में मिल, मिला ली, अपने खेत का आकार बढ़ा लिया। मोहन को बहुत गुस्सा आया, मगर मोहन बहुत डरा हुआ है। रघु के परिवार में के पास बहुत जमीन थी। इसके अलावा उसके ताऊ गांव के बाप के सरपंच थे। फिर भी मोहन ने किस्मत जुटाई और रघु के घर पहुंच गया। दोनों के बीच कहा सुनी हुई। रघु ने तो मानने से इनकार कर दिया, उसे मेड़ के आगे बढ़ा दिया। थोड़ी देर बाद झगड़ा शुरू हो गया। रघु ने अपने एक मजदूर को बुलाया और दोनों मिलकर मोहन पर चिल्ला रहे थे। फिर उन्होंने मोहन को मारना शुरू किया। हो हल्ला सुनकर पड़ोसी बाहर आए, देखा कि मोहन की पिटाई हो रही है। बीच बचाव में उन्हें मोहन को बचा लिया। मोहन के सिर और हाथ में बहुत चोट आई थी। एक पड़ोसी ने उसकी मरहम पट्टी की। मोहन एक दोस्त है जो डाकघर में काम करता है और सुझाव दिया कि उन्हें स्थानीय पुलिस थाने में जाकर रपट लिखानी चाहिए। रपट मतलब होता है एफआईआर, ये लोकल भाषा में लिखा है रपट शब्द, ठीक है, रपट आपको लिखानी चाहिए। जबकि कुछ लोगों के खिलाफ उन्हें लगा कि बहुत सारा पैसा आपका बर्बाद हो जाएगा, नतीजा कुछ नहीं निकलेगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि रघु के परिवार वालों को पहले ही आपके पुलिस थाने में पहुँच चुके होंगे। काफी विचार विमर्श के बाद अंततः यह निश्चित हुआ कि जिन पड़ोसियों की आँख के सामने यह घटना हुई थी, मोहन को लेकर पुलिस थाने ले जाया जाएगा। अब क्या करना है भैया, आप एक काम करें, आपको सीधा पुलिस थाने जो है आपका ले जाए जाएँगे और पुलिस थाने में हम लोग उसको देखेंगे। ठीक है, अब देखिए थोड़ा सा हम इसमें देखेंगे और पूरा पूरा जितना भी है हम इस पर आपका बात करेंगे। ठीक, अब देखिए पुलिस थाने का क्षेत्र। थाने के रास्ते में एक पड़ोसी ने पूछा, क्यों ना हम थोड़ा सा पैसा खर्च करके शहर में बड़े थाने चलें। कह रहे यार क्यों ना हम थोड़ा सा कुछ पैसा खर्च कर लें, यहाँ तो सेटिंग मतलब जो भी उसकी व्यवस्था होगी उससे अच्छा हो हम के शहर के बड़े थाने में चलेंगे। मोहन ने समझाया कि बात पैसे की नहीं है, हम इसी थाने में अपना मामला दर्ज करवा सकते हैं क्योंकि हमारा गाँव इसी थाने के क्षेत्र में आता है। ठीक है, कहाँ आता है? इसी क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ठीक, पुलिस थाने में होने वाला काम। सब लोग पुलिस थाने में पहुँचते हैं तो मोहन थानेदार के पास गया और पूरा मामला बताया। उसने यह बताया कि अपनी शिकायत लिखित रूप में देना चाहिए। थानेदार ने बड़ी बेरुखी से कहा, उसके पास छोटी छोटी शिकायत और जाँच पड़ताल करने का समय नहीं है। मोहन ने अपने घाव भी दिखाए, लेकिन थानेदार पर कोई असर नहीं हुआ। मोहन हैरान था कि उसकी शिकायत आखिरकार दर्ज क्यों नहीं की जा रही थी, यानी कि उसकी कोई शिकायत आपका रिपोर्ट लिखने के लिए भी तैयार नहीं था। उसने जो आपका थाने का अध्यक्ष था उसको कहा कि देखिए इस तरह से कही, उसने बड़ी बेरुखी दिखाई। ये देखिए वो अपने जख्म दिखा रहा है और ये व्यक्ति अपनी बेरुखी दिखा रहा है। ठीक, आप कह रहे हैं मोहन बाहर बाहर गया और अपने पड़ोसियों को बुलाकर अंदर ले गया। पड़ोसियों ने थाने को, थानेदार को समझाया कि मोहन की आँख के सामने ही उसे पीटा गया है। अगर वे उसे नहीं बचाते तो उसको बहुत गंभीर चोट आती। उस मामले में दर्ज करने पर ज़ोर दिया। अंततः थानादार राज़ी हो गया। मोहन को अपनी शिकायत लिखकर देने को कहा। थानेदार ने वादा किया कि अगले दिन ही एक हवलदार इस घटना की जाँच पड़ताल के लिए वहाँ पर आपका पहुँच जाएगा। अब जितनी भी घटना होगी, जाँच पड़ताल होगी, मैं किसी न किसी थानेदार को, किसी न किसी मामले को पहुँच जाएगा और उसकी पूरी पड़ताल करेगा और पूरी जाँच करेगा, जो एक एक करके उसको बहुत अच्छे से आपके देखेगा कि किस प्रकार की ये चीज़ें हैं, कैसे क्या हो रहा है। ठीक है? ये हमको देखना है बेसिकली। तो इतना आपको कंफर्म होना चाहिए। अब देखिए, राजस्व विभाग का काम। अब देखिए, रिपोर्ट लिखी गई है तो काम होगा, किस प्रकार क्या राड़ा है, ये सब देखा जाएगा। पुलिस थाने में जो भी हुआ, वह एक नाटक के रूप में दिखाया गया है। और फिर आप बताइए कि मोहन थानदार या उसके पड़ोसी की भूमिका आपको पैसे कैसा लगा है? क्या थानदार की स्थिति में कोई अन्य तरीके थे संभालने के? ठीक, इनको देख सकते हैं। राजस्व विभाग का काम। अपने, आपने पढ़ा है कि मोहन और रघु खेत की मोड़ को लेकर ज़बरदस्ती लड़ाई लड़ी हुई थी। क्या ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे वह अपना मसला शांतिपूर्ण सुलझा सके? कि भाई जो उनकी अगर कुछ उनका था भी आपसी में, जो उनकी लड़ाई थी, ऐसा कोई तरीका नहीं था जो खेत की मोड़ को लेकर जो आपका झगड़ा था और उसको वो आसानी से आपका सुलझा सके। ठीक? जिसे वे अपने आ, अपना मामला शांतिपूर्ण सुलझा लेते हैं। क्या कोई ऐसा अभिलेख यानी कि रिकॉर्ड नहीं होता जिससे पता चलता है कि गाँव या उसके पास में कौन सी ज़मीन है? पता करिए और कैसे चला जाएगा। ठीक? इन सबको देखना है। ज़मीन को नापना और उसके रिकॉर्ड को रखना पटवारी का मुख्य काम है। अलग अलग राज्यों में इसको अलग अलग नाम से जाना जाता है। कहीं पटवारी तो कहीं लेख, यही कर्मचारी प्रांगण है तो इसको ही कानूगो कहते हैं। सब जगह अलग अलग है। कहीं इसको पटवारी कह दिया है, कहीं लेखपाल कह दिया, कहीं इसको आपका कानूगो कहा गया है। ठीक? हम यह ज़मीन का लेखा जोखा रखने वाला कर्मचारी के लिए पटवारी शब्द का इस्तेमाल किया गया है। जो ज़मीन का लेखा जोखा रखते हैं, हम उसको पटवारी कहते हैं। प्रत्येक पटवारी कुछ गाँव का जिम्मेदार होता है। अगले प्रश्न पर आप नक्शा और उसके अनुसार बांटे गए खसरे यानी कि रजिस्टर के वितरण को देखेंगे। नक्शा देखेंगे और खसरा खसरा मतलब होता है एक प्रकार का रजिस्टर होता है, इसमें रिकॉर्ड होता है। पटवारी द्वारा रखा गया गाँव के लोगों को ज़मीन के रिकॉर्ड का एक हिस्सा है। कैसा है? ज़मीन के रिकॉर्ड का एक हिस्सा है।
वो हिस्सा, वो रिकॉर्ड हमको रखना है। आमतौर पर पटवारी के पास खेत नापने के लिए एक अलग तरीका होता है और कई जगह वह अपनी लंबी लोहे की लोहे की जंजीर का इस्तेमाल कर लेते हैं, जिससे जरीब कहते हैं। जरीब क्या है? उनके पास एक लोहे की जंजीर होती है, जिससे वो आपके ज़मीन की या खेत की आपकी पैमाइश करते हैं। उसका कहानी पटवारी मोहन और रघु के खेत को माप कर यह बताता है कि वह गाँव के नक्शे से मेल खाता है या नहीं। अगर वह नक्शे से मेल नहीं खाता तो उसे पता चल जाएगा कि मेड़ खिसक कर खेत की सीमा बदल गई है। ठीक है? वो ज़मीन से नक्शे से आपका लेकर नाप लेगा और उसी पे ये सारी चीज़ों को आपका देख लेगा। ठीक है? ये देखिए, दिखाई दे रहा है आपको? इस तरीके से कुछ ऐसे नक्शे बने होते हैं। ध्यान देखिए, पहले आप ये रिकॉर्ड देखिए सबसे पहले कैसा रिकॉर्ड है और क्या आपको इसके विषय में खास चीज़ आपको दिखाई दे रही है। चलिए, अब इससे आगे थोड़ा सा आप बढ़ोगे, अब आप देखिए नक्शा बना हुआ है। अगर आप इस नक्शे को गौर करके देखेंगे तो इसको मैंने अभी क्या बताया था, एक रजिस्टर है और रजिस्टर को हम क्या बोलते हैं आपको आपको पता होना चाहिए, उसको हम खसरा कहते हैं। क्या कहते हैं? खसरा। अब खसरा, खतौनी, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत होती हैं बेटा, ठीक है। अगर इस तरह से दिखाया गया तो ये सीमा है, इस तरह से दिखाया चारागाह है, इस तरह से कच्ची सड़क है, इस तरह से पक्की सड़क है, इस तरह से कुआँ है और इस तरह से पेड़ है। खसरा कहलाने वाला इस रजिस्टर में पटवारी के नीचे दिए गए कुछ ज़मीन के मुताबिक आपकी सूचनाएँ भरी हैं। इससे पता चलता है कि ज़मीन का कौन सा टुकड़ा किसके नाम पर और नक्शे का रिकॉर्ड देखते हुए मोहन और रघु की ज़मीन संबंधित आपके सवाल जवाब होंगे। ठीक है?
ज़मीन मालिक का नाम, पता, पति, ये सब इसमें लिखा हुआ है कि कितने हेक्टर ज़मीन है, ज़मीन का मालिक कौन है, उसका पता क्या है, यदि बटाई पर दूसरे का नाम दी उसका हिस्सा लिखा है, इस साल की जोत, ज़मीन में क्या फ़सल है, कितने क्षेत्र पर है, अन्य क्या बोला है, परती ज़मीन, परती का मतलब है खाली पड़ी क्या चीज़ें हैं, यहाँ सुविधा मतलब क्या ट्वेल है, बिजली की लाइन है, क्या गुजर रही है, ये सारी चीज़ इसमें लिखी हुई है। ठीक है, देख लिया बेटा। अब ये देखिए जैसे में लिखा गया है, हेक्टर लिखा है, मैं दूसरे कलर से लेता हूँ। 0.75 मोहन वालदा मतलब आपके जो पिताजी हैं, उनके पिता का नाम है राजा राम, ग्राम अमीरपुरा का ज़मीन का मालिक है। कह रहे हैं क्या इसमें कोई बटाई है? नहीं। फ़सल क्या लगाई है? सोयाबीन। कितने क्षेत्र में है? इतने क्षेत्र पर। तो और अन्य चीज़ में जब कुछ नहीं लगाई है तो अन्य क्षेत्र, अन्य फ़सल भी नहीं है और पड़ती ज़मीन भी आपका नहीं होगी। अगला लिखा है रघुराम वलद आपके रतनलाल अमरपुरा गाँव ज़मीन के मालिक हैं, बटाई नहीं है, गेहूँ की फ़सल बोई है। 2.75 हेक्टेयर में 1.85 में आपका क्या है, अन्य फ़सल है और 0.25 खाली है। अन्य क्या है, यहाँ कुआँ है और कुआँ कैसा है वो आपका चालू स्थिति में है। तो ये सारे रिकॉर्ड जो होते हैं, इन सारे रिकॉर्ड को कहा जाता है खसरा। क्या कहते हैं, खास जानकारी है इसमें, इसलिए आप कह सकते हैं ये खसरा है। ठीक, अब ये सब आपका पुराने टाइम में मुगल काल से लेकर ब्रिटिश काल और अब आधुनिक दौर तक ही चली आई हैं, तो उनके सारे रिकॉर्ड्स रूम वगैरह यहाँ सब इकट्ठे हैं। मध्य प्रदेश सरकार मतलब मध्य प्रदेश सरकार घास के लिए मैदान बात की गई है, कहीं लिखा है कोई फ़सल नहीं है, यहाँ कुआँ है चालू स्थिति में है और एक चार घा की जानकारी इसमें दी गई है। क्या दी गई है? चार घा। मोहन के खेत में दक्षिण के ज़मीन है, वह किसकी है? रघु और मोहन की ज़मीन के बीच सीमा का निशान लगाइए, उनका जो खेत है उसका इस्तेमाल देखिए। इन सब चीजों को हमें इसमें दिखाया गया। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ। अब देखिए, ये है पक्की सड़क, ये है कच्ची सड़क, ये लगे हैं पेड़, ये है इसमें कुआँ, ये कुआँ है यहाँ भी, कुआँ है, जानकारी लिखी जाती है बेटा। ये आपका चारागाह है, ये आपकी सीमा है, इसके ये क्या है, ये भी चारागाह है, ठीक। बाकी खेत है। अब वो आपसे क्वेश्चन कर रहा है कि मोहन का खेत दक्षिण में जो जमीन है वह किसकी है। अब आप देखिए मोहन की जमीन क्या थी, मोहन की जमीन में सोयाबीन था seven point five zero point seven five hectare का खेत था, तो ये हो सकता है। और दक्षिण में देखिए नीचे मिल रहा है, ठीक। रघु और मोहन की जमीन के बीच सीमा का निशान लगाओ। अब उनके में एक पक्का कुआँ था जो चालू स्थिति में है, ठीक है, तो ये वाली हो जाएगी। खेत संख्या तीन बताइए, ये ये रहा तीन। और क्या क्या जानकारी मिली है, तो भैया यहाँ चारागाह भी है, एक चालू स्थिति में कुआँ है, बस ये जानकारी है। तो इस तरह से खसरे से हमको ये सारी संबंधित जानकारियां हमको आपका इसी से आपका प्राप्त होती है। किसान को अक्सर अपने नक्शे और रिकॉर्ड देखने की जरूरत पड़ती है, इसलिए उन, और उनको कुछ शुल्क देना पड़ता है। किसान इसकी नकल पाने का अधिकार है। हालाँकि कई बार ये रिकॉर्ड आसानी से नहीं मिलते, लोगों को उसको हासिल करने के लिए कई मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। कई राज्य इस सारे रिकॉर्ड में कंप्यूटर में डालकर पंचायत के दफ्तर में रख दिए गए हैं ताकि लोग आसानी से उपलब्ध करा सकें और नई सूचनाओं के अनुसार नियमित रूप से इनको दुरुस्त होते हैं। अब तो ऑनलाइन सिस्टम कर दिया, आप जो भी कुछ जानकारी आप नेट के माध्यम से निकाल सकते हो। आपको क्या लगता है कि किसान इस रिकॉर्ड की जरूरत में कब पड़ती होगी? नीचे दिए गई आपका स्थिति को पढ़िए और उनके मामले को पहचानिए जो जमीन के रिकॉर्ड के रूप में अनिवार्य हैं, और ये सारे चीज हमको बताइए कि किसान एक दूसरे जमीन का जमीन खरीदना चाहते हैं, एक किसान अपनी फसल बेचने को चाहता है, एक आम आदमी जो अपना जमीन के कुआँ खरीद कर बैंक की तर्ज पर है सबको बेचना अपना वो कर्जा लिया है। खेत की जमीन को आप एक किसान खेतों में खाद डालना चाहता है, एक किसान अपनी जमीन और बेटे और बेटियों में बांटना चाहता है। कोई अगर अलग करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। ठीक, अब देखिए, यदि कोई कुआँ खोद जाता है तो इसका हिसाब रखना, इसका हिसाब सरकार के राजस्व विभाग का काम है, ठीक, और इसे वरिष्ठ लोगों द्वारा इसके काम का निरीक्षण किया जाता है। भारत में सभी राज्य जिलों में बटे हुए हैं। जमीन में जुड़े हुए मामलों को जिलों को और छोटे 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 जो आपके खंड है तहसील स्तर पर आपने देखा होगा बांटा है, उन खंडों को उपखंडों में नाम दिया गया, जैसे तहसील और तालुका दिया गया है। इनके ऊपर जिला अधिकारी होता है और इसके नीचे आपका तहसीलदार होता है और विभिन्न मामलों को निपटाना होता है। वे पटवारी के काम का निरीक्षण करते हैं और यह सुनिश्चित करते हैं कि रिकॉर्ड सही ढंग से रखे गए हैं और राजस्व का जो राजस्व है वो सही तरह से इकट्ठा हो जाता है। ये तभी है कि अपनी रिकॉर्ड नकल आसानी से मिल सकती है।
विद्यार्थियों को ज़रूरत पड़ने पर जाति प्रमाण पत्र भी जारी करता है। कौन? यही आपका तहसीलदार। ठीक है ना? तहसीलदार के दफ्तर में ज़मीन से जुड़ा मुकदमा सुनना, सुना जाते हैं। कहते हैं, ज़मीन से जुड़े जो आपके मुकदमे हैं, वो आपका सुने जाते हैं। कह रहे हैं कि एक नया कानून है और इस नए कानून को हम लोग आपका देख रहे हैं। जब हम उन किताबों के बारे में सोचते हैं जिनके पास ज़मीन है, वे आमतौर पर हम ध्यान में पुरुष होते हैं और महिलाओं की हैसियत से खेतों में काम का आपका मददगार पर ज़मीन भरी जाती है तो उसके मामले में ज़मीन के खिलाफ रूप में आपके कहीं नहीं सोचा जाता है। तो अभी तक कई राज्यों में हिंदू और औरतें परिवार ज़मीन का हिस्सा नहीं मिलती हैं। पिता की मृत्यु के बाद ज़मीन बेटों में बांट दी जाती है। हालाँकि यह कानून बदल गया है। नए कानून के मुताबिक हिंदू परिवार में बेटों और बेटियों और उनकी माँ को ज़मीन को बराबर हिस्से में बांटा है। अगर कोई किसी फैमिली के हेड की मृत्यु हो जाती है तो माँ को और बेटियों को भी अब ज़मीन में हिस्सा मिलता है। किस अधिनियम के तहत? हिंदू अधिनियम 2005 के तहत। यह कानून सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश में लागू है। इस कानून से बड़ी संख्या में औरतों को फ़ायदा होगा। उदाहरण के तौर पर खेतिहार परिवार में सबसे बड़ी शादीशुदा और उसके पास गाँव गाँव में रहती है तो वह अपने पिता की मृत्यु के बाद सुधा अक्सर खेत में काम करने में हाथ बटाती है। उसकी माँ ने पटवारी से कहा कि वह ज़मीन में अब बड़े के साथ साथ उसका बेटियों का भी नाम रिकॉर्ड लिखवाते हैं। सुधा की माँ बड़े आत्मविश्वास के साथ छोटे और बेटियों में मदद करती है, काम को संभालती है। सुधा भी इसी निजता में चिंतित रहती है, ज़रूरत पड़ने पर वह अपनी ज़मीन का काम चलाती है। ठीक? क्या काम है ये हम आपको देखते हैं। ठीक है ना? अब देखिए, इस प्रकार से ये सारा मामला है और आप इसको बहुत अच्छे से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। चैप्टर बेसिकली खत्म है, एक छोटी जानकारी है जो हम सर्वेक्षण के आधार पर हम लोग इसमें पढ़ेंगे और इसको देखेंगे। अन्य सार्वजनिक एक आपका सर्वेक्षण है और इसी सर्वेक्षण को हम लोग आपका पढ़ लेंगे। इस पाठ में हमने सरकार के कुछ प्रशासनिक कार्यों के बारे में पढ़ा, खासकर ग्रामीण क्षेत्र के संदर्भ में। पहला उदाहरण हम कानून व्यवस्था बनाए रखने के बारे में था। दूसरा, ज़मीन आपके आलेख की व्यवस्था के बारे में। भाई पहले उस, उसका रिपोर्ट था ज़मीन झगड़े वगैरह। दूसरा क्या था कि वो किस तरह की व्यवस्था बनाए रखते हैं। पहले मामले में हमने पुलिस की भूमिका का परीक्षण किया और इसमें आपका पटवारी इत्यादि को देखा, इसके काम के विभाग और अन्य लोगों को जो आपका निरीक्षण करते हैं उनके बारे में हमने पढ़ लिया। कह रहे कि वहीं पुलिस अधीक्षक या तहसीलदार हमने देखा है कि इन सु, इन सुविधाओं का इस्तेमाल करते हैं और तरह तरह की समस्या आती है तो उनका उपयोग करके उनके अनुसार आपका ये सब होना चाहिए। यानी कि हम इनको सुनते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार होना चाहिए और अपने सरकार के द्वारा अन्य विभाग और सार्वजनिक की हम लोग देख रेख करते हैं। अपने गाँव या क्षेत्र में दी जाने वाली सार्वजनिक आपका सेवाओं की सूचना बनाइए। दूध उत्पाद समिति, राशन की दुकान, बैंक, पुलिस थाने, बीज, खाद, कृषि समिति, डाक बंगला, आंगनबाड़ी, बालबाड़ी, सरकारी स्कूल, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र इत्यादि, ये सारी चीजें हैं। तीन सार्वजनिक सेवाओं की जानकारी इकट्ठा कीजिए और अपनी अध्यापिका के साथ चर्चा कीजिए, इस कार्य प्रणाली को कैसे सुधारा जाए और सुधारा जा सकता है और इसके आगे एक उदाहरण देकर हम इसको समझाइए। तो ये सारी चीजों को हमको बेसिकली इसमें आपका दे, देखना है। जैसे क्वेश्चन दिए गए, पटवारी का पुलिस का काम क्या है, पटवारी के दो काम बताइए, तहसीलदार के काम बताइए, एक बिटिया चाहे कि उसकी कविता की मुद्दे पर उठाने की कोशिश है। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको इस पूरे लेसन में देखनी है। तो जितना भी था हमने पूरा अच्छे से इसको देख लिया, पढ़ने का प्रयास किया, समझने का प्रयास किया। चलिए, क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? कोई डाउट किसी बच्चे का? चलिए, कोई डाउट, कोई क्वेरी है, लास्ट मिनट आप पूछ लीजिए। तो आपने ये सारी चीजों को आपने बहुत अच्छे से देख लिया। खसरा खतौनी वगैरह क्या होती है, जमीन का नक्शा, आपस में लड़ाई, पुलिस प्रशासन की जानकारी, ये सारी चीजों को आपने इस लेक्चर के अंतर्गत बहुत अच्छे से देख लिया होगा। चलिए, तो ध्यान दीजिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, हमने इन सारी जानकारी को पढ़ा, ग्रामीण व्यवस्था के तालुका, स्थानीय व्यवस्थाओं को हमने जानने का प्रयास किया, तहसीलदार, पटवारी, राजस्व, कानूगो, तहसीलदार, ये सब क्या होते हैं, इनके कार्य क्या हैं, खसरा खतौनी किस प्रकार नक्शा बनता है, राजस्व कैसे उसको नियंत्रण करता है, क्या उसका रिकॉर्ड है, इन सब के विषय में हमने अपने चैप्टर में जानने का प्रयास किया। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।